आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इस दे अंगल अफ प्रिज्म तो जो अंगल अफ मिनमम डेवियेशन है देट इस डेल्टा एम उसका वैल्यू क्या होगा वो हमसे पूछ रखा है तो हम लोगों ने एक फॉर्मला पढ़ रखा है पोर दे मिनमम डेवियेशन वो रिलेशन क्या आपका कि जो reflective index jो mu होता है that is equal to the sine of a plus का डेल्टा एम by 2 and divided by जो हमारा वैल्व होता है sine of a by 2 यहाँ पर a जो आपका है वो अंगल अफ प्रिज्म है और जो डेल्टा एम है डेल्टा एम इस दा अंगल अफ मिनमम डेवियेशन यह हमारे हां पर फिर से अंगल ऑफ प्रिजम है अब चुकि एक्विलेटरार ट्रेंगुलर प्रिजम है तो ए का जो वैलू होगा इट विल बेक्वल टो दा 60 डिग्री ना और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ते रहका हमारा रूट थरी ते जगा आपका रूट थरी और इसको अगर मैं इधर लिया हूं तो जग अपका साइन आफ टू और यह हो जागा आपका साइन आफ यह आपका जगा एक जागा पर रहलेंगा 60 प्लस का डिल्टा एम अपन 2 तो अगर यह अपका जागा साइन 30 तो यह आपका जागा रूट थरी बाइट और यह वैलू होगा डेल्टा एम अपउन टू ओके यह वैलू कितना अगय है रूट 3 बाइ 2 को मैं लोग कह सकते हैं कि साइन 60 डिगरी के बराबर हैं और यह इधर हो जागा साइन और 60 plus का delta m upon 2 के बराबर, okay तो यह value हमारा कितना जगा, यहां से आपका जगा 60 degree और यह value आपका जगा 60 plus का delta m upon 2 के बराबर, okay तो यह value कितना हो जगा, यहां आपका जगा 120 और 120 माइनस का 60 यहां पे जगा angle of minimum deviation और उसका value हो जगा, it will be equal to the 60 degree and this will be our final answer, okay Thank you 6-12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा यह वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर